तो दोस्तों, क्या आप भी टैली सीखने का सोच रहे हैं या और कहीं पर भी part-time या full-time accounting करने का सोच रहे हैं, तो ये वीडियो पक्का आपके लिए है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि Tally में क्या-क्या सीखा जाता है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर टैली का कंप्लीट सीरीज़ लाइए, टैली का कंप्लीट सीरीज़ लाइए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊँगा कि टैली में हमें क्या-क्या चीज़ें सीखनी होती है। आप देख सकते हैं ये हमारे टैली का complete syllabus है जो कि 38 क्लासेस का है, यानी कि 38 क्लासेस में आप पूरा टैली सीख सकते हैं, जिसमें मैंने कुछ वीडियोस ऑलरेडी बना रखा है। तो अगर आपने इन वीडियोस को नहीं देखा है और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियोस बनाऊं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल स्क्रीन पर मिल जाए। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टैली में हमें क्या-क्या चीज़ें सीखनी होती है, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके जाएँ, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं टैली में ये जो शुरू का जो इंट्रोडक्शन पार्ट दिख रहा है ये आपका थ्योरी का पार्ट है। और थ्योरी के पार्ट में हम लोग सबसे पहले तो सीखेंगे वैल्यू ऑफ टाइम, यानी कि अगर आप किसी भी कंपनी में अकाउंटिंग या data entry का काम कर रहे हैं, अब या तो आप part-time जॉब करेंगे या तो full-time जॉब करेंगे। तो अगर आप part-time जॉब कर रहे हो, यानी कि दो घंटा अगर आप जा रहे हैं किसी कंपनी में, तो आपको उस दो घंटे का वैल्यू उस कंपनी को देना पड़ेगा, यानी कि आपको उस दो घंटे के बदले में जो भी सैलरी मिल रहा है आपको उतना काम करके, या बोल सके कि उससे ज़्यादा का काम करके आपको उसे देना पड़ेगा। तो किस तरीके से आप अपने टाइम को सही से यूटिलाइज करेंगे, और वैल्यू ऑफ टाइम का वीडियो भी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो आप हमारे चैनल पर जरूर जाकर के विजिट करें और वैल्यू ऑफ टाइम का भी आप वीडियो देख लें कि किस तरीके से किसी कंपनी में काम होता है, जहां पर मैंने आपको डिटेल में बताया है। तो आप यहां पर देख सकते हैं ये वैल्यू ऑफ टाइम का कुछ नोट्स है जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद गोल सेटिंग आपको करना पड़ेगा अपने कंपनी में काम करने के लिए, यानी कि आपके कंपनी में बहुत सारे काम ऐसे होंगे जो आपको हर रोज़ करने पड़ते हैं, ठीक है। तो आपको हर रोज़ का एक चेकलिस्ट बनाना पड़ेगा जिसमें आपको डेली क्या-क्या काम करना है वो आपको बनाना पड़ेगा। उसके बाद मंथली बेसिस पे आपको कुछ काम करने होते हैं, जैसे कि मंथली रिटर्न फाइल करना, मंथली स्टॉक मिलाना, अपने बैंक का स्टेटमेंट मिलाना, तो ये सारी चीज़ें भी आपको हर महीने महीने करनी होती है। और कुछ काम ऐसे होते हैं जो आपको साल में एक बार करना होता है, जैसे एनुअल रिटर्न फाइल करना, जीएसटी का रिटर्न फाइल करना, और, और भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो साल में एक बार होता है, ठीक है। तो उन सारे चीज़ों का एक गोल सेटिंग यानी कि एक चेकलिस्ट आप अपने एक्सेल में बनाएंगे और उसके अकॉर्डिंग आप किसी भी कंपनी में काम करेंगे, ठीक है। साथ ही साथ आपको मनी मैनेजमेंट के बारे में पता होना चाहिए कि मनी किस तरीके से मैनेज करना है। अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और बॉस आपको बोल दे कि चार नंबर से दो लाख रुपए ट्रांसफ़र कर दो बारह नंबर में, अब आपको पता नहीं है कि चार नंबर क्या है, बारह नंबर क्या है, तो यहाँ पर आपको बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो अपने कंपनी में कोडवर्ड को आप ज़रूर से ध्यान रखेंगे कि किस चीज़ का कोडवर्ड क्या है, यानी कि अगर आपका किसी बैंक अकाउंट में दो अकाउंट है, यानी कि एसबीआई में मेरा दो अकाउंट है, एक है चार नंबर, एक है बारह नंबर। तो अगर आपको कंपनी बोलता है कि चार नंबर से दो लाख रुपया बारह नंबर में ट्रांसफ़र कर दो, तो ये सुनकर आपको पता चलना चाहिए कि हमारा जो बॉस है वो बोल रहा है कि चार नंबर वाले अकाउंट से दो लाख रुपया बारह नंबर वाले अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है। तो उन सारी चीज़ों को कैसे मैनेज करेंगे, कैश किस तरीके से रिसीव किया जाता है, उसे बैंक में कैसे डिपॉजिट करना है, बैंक के थ्रू पार्टी को कैसे पेमेंट करना है, तो ये सारी चीज़ें हम लोग मनी मैनेजमेंट के वीडियोज़ में देखने वाले हैं, ठीक है। एडवांटेज ऑफ अकाउंटिंग, इसके वीडियो भी हम लोगों ने ऑलरेडी बना रखा है, तो मैं इसे भी ग्रीन कर देता हूँ, और इन दोनों के वीडियो भी हम लोगों ने बना रखा है, तो इसे भी मैं ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है। एडवांटेज ऑफ अकाउंटिंग में मैंने डिटेल में बताया है कि अकाउंटिंग टैली में अकाउंटिंग करने का क्या एडवांटेजेस है, ठीक है, तो वो चीज़ आप जरूर से सीखें, ठीक है। basic fundamental of accounts, ये उन सबके लिए इंपॉर्टेंट है जिनका बैकग्राउंड साइंस या फिर आर्ट्स है। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि मेरा तो बैकग्राउंड साइंस है, मुझे टैली समझ में नहीं आएगा, मेरा तो बैकग्राउंड आर्ट्स है, मुझे टैली समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों वैसा कुछ नहीं है, अगर आपका बैकग्राउंड साइंस, कॉमर्स या आर्ट्स कुछ भी है तब भी आपको टैली आसानी से समझ में आने वाला है। उसके लिए आपको basic fundamental of accounts पता होना चाहिए कि अकाउंट्स का basic fundamental क्या होता है और किस तरीके से अकाउंटिंग किया जाता है। तो इन सारे के वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, तो आप उन सारे वीडियो को जरूर विजिट करिए। आप हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लीजिए, चूँकि चैनल को सब्सक्राइब करने से ही आपको हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे, और अगर आप इसे नहीं करते हैं तो आप हमारे आने वाले वीडियोज़ को मिस कर देंगे, ठीक है। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए, आपको सिंपली ये लाल कलर का बटन दबाना है, साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक कर दें और इसे ऑल पे सेलेक्ट कर लें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियोस बनाऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है। उसके बाद आपको गोल्डन रूल के बारे में समझाया जाएगा कि गोल्डन रूल क्या होता है, किस तरीके से काम करता है। साथ ही साथ हम लोग डेफिनेशन समझेंगे, हर एक चीज़ का डेफिनेशन यहाँ पे आपको मैं डिटेल में बताऊंगा। और इंट्रोडक्शन ऑफ टैली में मैं टैली का इंट्रोडक्शन दूंगा कि टैली क्या है, किस तरीके से काम होता है, ठीक है। उसके बाद प्रैक्टिकल क्लासेस में सबसे पहले हम लोग टैली में सीखते हैं कि Company Creation क्या होता है, किस तरीके से कंपनी क्रिएट करते हैं। साथ ही साथ उसके बाद हम लोग सीखेंगे लेजर कैसे बनाया जाता है। तो लेजर दो तरीके से बना सकते हैं आप, एक तो सिंपल बेसिक लेजर हो गया जो हर कंपनी में काम आता है, दूसरा होता है एडवांस लेजर जो हर कंपनी में काम नहीं आता है। तो मैं आपको बेसिक और एडवांस दोनों तरीके के लेजर क्रिएट करना सिखाऊंगा, ठीक है। उसके बाद Accounting Voucher के वीडियोज़ आपको देखने को मिलेंगे, इन सबके वीडियो ऑलरेडी बने हुए हैं, ठीक है। तो अगर आप देखना चाहते हैं तो वीडियो को देख लें। टैली का कंप्लीट सीरीज का जो प्लेलिस्ट का लिंक होता है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से जाकर के उसे भी जरूर विजिट करें, ठीक है। Accounting Voucher में डिटेल में आप बताया हूँ कि किस किस टाइप का वाउचर होता है और किस तरीके से वाउचर की एंट्री पास करनी है। सैलरी ड्यू में हम लोग सीखेंगे कि अगर आप अपने कंपनी में स्टाफ मैनेजमेंट करना चाहते हैं तो किस तरीके से आपको उनके सैलरी ड्यू करनी है और सैलरी पेड करनी है। स्टॉक एडजस्टमेंट में हम लोग सीखते हैं कि किस तरीके से टैली में स्टॉक मेंटेन करना है, और स्टॉक मेंटेन करते समय सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है ये है कि अगर आप एक रिटेलर है तो वहाँ पर अलग तरीके से स्टॉक मेंटेन होता है, और अगर आप एक होलसेलर है तो वहाँ पर अलग तरीके से स्टॉक मेंटेन होता है, ठीक है। तो स्टॉक मेंटेन स्टॉक एडजस्टमेंट के वीडियो में मैंने वो डिटेल में बताया है, ठीक है, आप उस वीडियो को भी जरूर विजिट करिए।
प्रोसेस ऑफ परचेज में मैं बताऊंगा कि किस तरीके से प्रोसेस ऑफ परचेज का काम होता है, प्रोसेस ऑफ सेल में किस तरीके से आपको जीएसटी टैक्स इनवॉइस बनाना है और सेल किस तरीके से करते हैं वो हम लोग सीखेंगे। जीएसटी टैक्स इनवॉइस का एक सेपरेट क्लास आपको अलग से मिलने वाला है, ठीक है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ होता है वो होता है how to calculate selling price, यानी कि अगर आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो वहाँ पर सेल रेट किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं वो हर एक कंपनी का अलग अलग तरीका होता है, ठीक है। तो दो तरीके से सेल रेट कैलकुलेट होता है, एक होता है on the basis of CP, एक होता है on the basis of MRP, ठीक है। तो किस तरीके से आप अपने कंपनी में सेल रेट कैलकुलेट करते हैं वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्लास हमारे सामने आने वाला है वो है मैन्युफैक्चरिंग का, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में किस तरीके से प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर किया जाता है और उसे टैली में कैसे मेंटेन करेंगे। बैच वाइज डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कि टैली में बैच वाइज का मेंटेनेंस किस तरीके से होता है, यानी कि अगर आप किसी मोबाइल शॉप में काम करते हैं तो वहाँ पर मोबाइल का जो IMEI नंबर होता है उसे आप किस तरीके से टैली में मेंटेन करेंगे। और अगर आप किसी इलेक्ट्रॉनिक शॉप में काम करते हैं तो हर एक इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस का एक सीरियल नंबर होता है, तो आपको उन सब चीज़ों को किस तरीके से मेंटेन करना है। साथ ही साथ हम लोग एक्सपायरी डेट और मैन्युफैक्चरिंग डेट को भी मेंटेन करना सीखेंगे, यानी कि अगर आप किसी मेडिकल शॉप में काम करते हैं तो वहाँ पर हर मेडिसिन का एक एक्सपायरी डेट और एक मैन्युफैक्चरिंग डेट होता है, तो उन सब चीज़ों को भी हम लोग टैली में किस तरीके से मेंटेन करेंगे, ठीक है। इतना चीज़ सीखने के बाद आपको एक प्रोजेक्ट वर्क दिया जाएगा, ठीक है। तो उस प्रोजेक्ट वर्क को कंप्लीट करने से आपका जितना भी डाउट्स है वो सारे डाउट्स क्लियर हो जाने वाले हैं, ठीक है। आपको उन प्रोजेक्ट वर्क का प्रैक्टिस करना पड़ेगा और उसके बाद आपका जो नेक्स्ट सेट है वो है टैक्सेस एंड रिटर्न, जिसमें मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले तो GST basic fundamental. GST basic fundamental के वीडियोस ऑलरेडी बना हुआ है तो आप उसे देख ले, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि जीएसटी का एक सेपरेट वीडियो मैं फिर से बनाऊं तो इस वीडियो को लाइक कर दे। और इस वीडियो में 500 लाइक आ जाते हैं तो जीएसटी फंडामेंटल का एक कंप्लीट वीडियो मैं आपके सबके सामने नेक्स्ट डे ही पब्लिश कर दूंगा, तो वीडियो को लाइक कर दे। तो अगर आप वीडियो को लाइक करते हैं तो मैं भी अंदर से मोटिवेट होता हूँ और इसी तरीके से आपके लिए हर रोज़ नई नई वीडियोस लाता रहता हूँ। उसके बाद जीएसटी ट्रांजेक्शन में मैं आपको सिखाऊंगा कि सेल और परचेस करते समय जीएसटी का यूज़ किस तरीके से करते हैं। प्राइस लिस्ट में हम लोग सीखेंगे टैली में प्राइस लिस्ट किस तरीके से बनाया जाता है, ठीक है। कलेक्शन रिपोर्ट में हम लोग सीखेंगे कि किस तरीके से टैली में कलेक्शन रिपोर्ट का कैलकुलेशन किया जाता है और अपने एरिया का हर एक काउंटर का रिपोर्ट आपको एक ही शीट में किस तरीके से तैयार करना है, ठीक है। एक्सपोर्ट इंपोर्ट में हम लोग ये सीखते हैं कि किस तरीके से टैली से एक्सेल में डेटा को एक्सपोर्ट करते हैं। साथ ही साथ स्टॉक ट्रांसफर में हम लोग ये सीखते हैं कि टैली से एक गोडाउन से दूसरे गोडाउन में स्टॉक किस तरीके से ट्रांसफर किया जाता है। यानी कि अगर आपका एक शॉप है जहां पर आपका दो तीन गोडाउन अलग से है तो एक गोडाउन से अगर आपका माल डेली बेसिस पे अगर किसी दूसरे गोडाउन में ट्रांसफर होता है या फिर गोडाउन से माल दुकान में आता है तो किस तरीके से उस चीज़ को मेंटेन करेंगे टैली में, ये चीज़ हम लोग यहाँ पर सीखते हैं। उसके बाद लेजर ट्रांसफर में हम लोग ये सीखेंगे कि किस तरीके से एक टैली से दूसरे टैली में लेजर ट्रांसफर करते हैं। कंपनी स्प्लिट का यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हर हर फाइनेंशियल ईयर में इसका यूज़ होता है, यानी कि जिस दिन आपका थर्टी फर्स्ट मार्च क्लोज होता है, यानी कि आपका फाइनेंशियल ईयर जिस दिन क्लोज होगा उस दिन आपको अपने कंपनी को स्प्लिट करना होता है, और जिससे कि क्या होता है कि सारे क्लोजिंग बैलेंस ऑटोमेटिक ओपनिंग बन जाते हैं। तो कंपनी स्प्लिट में हम लोग वो चीज़ सीखेंगे। डेटा बैकअप में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से ऑफिस का काम को घर पे करना है, यानी कि अगर आप part-time जॉब करते हैं और आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो उस दिन नहीं हो सकते और आप चाहते हैं कि उस काम को आप घर में ले आकर के करें, तो डेटा बैकअप का काम कैसे करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। और इसका भी प्रोजेक्ट वर्क आपको अलग से मिलेगा, ठीक है, जिसमें आपको इन सारी चीज़ों का मैं दोबारा से रिवीजन भी करवाऊंगा। तो अगर आपके पास लैपटॉप या डेस्कटॉप है तो आप घर बैठे टैली की प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर आपके पास टैली सॉफ्टवेयर नहीं है तो मैंने टैली कैसे डाउनलोड करना है उसका भी एक वीडियो बना रखा है, ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको मैं उसका भी लिंक दे दूंगा, आप टैली को डाउनलोड करें। तो टैली में किस तरीके से काम होता है, टैली में बेसिकली वर्जन होता है seven point two, nine point zero, E R P nine और भी अभी सबसे लेटेस्ट आया है Tally Prime. तो मैं आपको सारे वर्जन में सिखाऊंगा। टैली सेवन पॉइंट टू का यूज़ हर लोग करते हैं, क्यों? क्योंकि इसमें फ्री में काम होता है और ई आर पी नाइन को, Tally Prime को खरीदने में लगभग बीस हज़ार रुपये देने पड़ते हैं, साथ ही साथ बयालीस सौ अड़तालीस रुपये उसका। तो अगर आप Tally Prime परचेज करना चाहते हैं तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उसके लिए आपको सिर्फ हमें एक छोटा सा ईमेल करना पड़ेगा या तो फिर आप इस नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारी टीम आपके पास जाएगी या तो फिर हम लोग ऑनलाइन सपोर्ट भी देते हैं और आपके ऑफिस में Tally Prime का इंस्टॉलेशन भी करवाते हैं, ठीक है। और मार्केट से कम रेट में आपको हम लोग Tally Prime देंगे। तो अगर आप Tally Prime लेना चाहते हैं या फिर किसी तरह के कोई भी डाउट्स आपके मन में हैं, अगर आप बिजनेस कर रहे हैं और टैली खरीदना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद जो Tally Prime स्टार्ट होगा जिसमें मैं आपको इंट्रोडक्शन तो बताऊंगा ही, साथ ही साथ company creation, ledger creation, stock adjustment, purchase entry, sale entry, ये सारी चीज़ें हम लोग Tally ERP 9 में फिर से सीखने वाले हैं। उसके बाद ई रिटर्न का क्लास होगा। ई रिटर्न में मैं आपको बताऊंगा कि मंथली रिटर्न फाइल करने का प्रोसेस क्या होता है। उसके साथ ही साथ हम लोग सीखेंगे G S T R one और G S T R two किस तरीके से तैयार किया जाता है और G S T R three भी किस तरीके से बनाना है, ठीक है। उसके साथ ही साथ हम लोग सीखेंगे कि ई वे बिल किस तरीके से जनरेट होता है, ठीक है। ये हम लोग ऑनलाइन प्रैक्टिकल ई वे बिल के पोर्टल में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से ई वे बिल जनरेट करना है और, और सीए लोग एक एक ई वे बिल बनाने का सौ सौ रुपये चार्ज करते हैं। तो अगर आप ई वे बिल बनाना सीख लेते हैं तो आप अपने एरिया में रह करके डेली सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये की कमाई तो आराम से कर ही सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप ई वे बिल बनाना सीख जाते हैं तो आप किसी भी कंपनी के लिए ई वे बिल जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये मैं आपको बताऊंगा कि जीएसटी कंप्यूटेशन कैसे करते हैं, यानी कि आपको हर महीने अपना एक जीएसटी कंप्यूटेशन तैयार करना होता है जिसमें आपका पिछले महीने का कितना इनपुट कैरी फॉरवर्ड होकर इस महीने आया है और इस महीने का कितना आउटपुट आपने जनरेट किया है और कितना इनपुट आपने पे किया है, सबको मेंटेन करने के बाद, सबको मैनेज करने के बाद कितना टैक्स आपको सरकार को पे करना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यानी कि अगर आपके साथ कोई बंदा बैठा हुआ है तो वो देख करके ये सीख लेगा कि आप किस तरीके से एंट्री पास करते हैं। बट मेन है सरकार को बताना, मेन है बॉस को बताना कि आपने क्या किया, कितने का माल खरीदा, कितने का माल बेचा, कितना उसका टैक्स बना और कितना टैक्स आपको सरकार को पे करना है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें हम लोग जीएसटी कंपटीशन में सीखेंगे। क्वार्टरली रिटर्न में मैं आपको बताऊंगा कि क्वार्टरली रिटर्न किस तरीके से आपको तैयार करना है। एनुअल रिटर्न साल में एक बार बनता है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इन सारे के वीडियो मैं आपको एक एक करके देने वाला हूं। उसके बाद बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट होता है, जिसमें हम लोग सीखेंगे कि बैंक अकाउंट कैसे मिलाया जाता है। साथ ही साथ मैं आपको प्रैक्टिस करने के लिए कुछ टास्क दूंगा और उसके बाद आपको एक छोटा सा टेस्ट भी देना पड़ेगा अगर आप ऑनलाइन सर्टिफिकेशन चाहते हैं तो। ठीक है, बहुत सारे लोग कंप्यूटर सीख लेते हैं ऑनलाइन, बट उनके पास सर्टिफिकेट नहीं होता है। तो अगर आपको टैली या फिर DCA का सर्टिफिकेट चाहिए तो उसके लिए मैं आपको ऑनलाइन सर्टिफिकेट भी देता हूँ। उसके लिए आपको बस हमारा ये कोर्स कंप्लीट करना पड़ेगा और ये बिल्कुल ही फ्री होता है, इसमें एक रुपये भी आपको पे नहीं करना होता है। सर्टिफिकेट का कुछ अलग से चार्ज आपको देना पड़ सकता है, वो भी एक बहुत सा नॉमिनल सा फीस होता है। तो अगर आपको ऑनलाइन सर्टिफिकेट चाहिए तो आप हमारे इस दिए गए नंबर पर कॉल ज़रूर करें और अधिक जानकारी के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारे चैनल को विजिट कर सकते हैं। और ये complete syllabus डाउनलोड करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाएं और वहां से इस सिलेबस का पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर लें। और किसी तरह के डाउट्स है तो कमेंट करें, मैं आपके सारे कमेंट पढ़ता हूं और आपके सारे कमेंट का रिप्लाई करता हूं। और इसी तरीके से हमें इतना सारा प्यार देने के लिए, हमारे चैनल पर दोबारा आकर के हमारे वीडियोज़ को लाइक करने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you for watching, bye bye.